Panchkula police ने हनीट्रैप में फंसाकर लोगों से शादी कर मोटे पैसे ऐंठने के मामले में एक शातिर महिला को सहारनपुर से गिरफ्तार किया है। आरोपी महिला मुस्लिम समाज से होने के बावजूद खुद को हिंदू लड़की बताकर शादी करती थी और फिर उन लोगों से मोटा पैसा ऐंठती थी और जो शादी नहीं करता था उन्हें रेप केस में फंसाने की धमकी देती थी। पुलिस को इस महिला के खिलाफ शिकायत मिली थी, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर महिला को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस जांच में खुलासा हुआ है कि आरोपी महिला अब तक 5 लोगों को अपना शिकार बनाकर पैसे ऐंठ चुकी है।
ये महिला अपने फर्जी कागजात तैयार करके लोगों को हनीट्रैप में फंसा के उनसे शादियां करके और जिनको हनीट्रैप में फंसाया उनको रेप केस में फंसा के या रेप केस में फंसाने की धमकी देके लोगों से मोटा पैसा ऐंठती थी और जब मोटा पैसा ऐंठ लेती थी तो नए शिकार को ढूंढती थी।
इसमें और कितने लोग शामिल हैं?
अभी तक इसको अरेस्ट कर लिया गया, इन्वेस्टिगेशन चालू है, 5 दिन के ये रिमांड पे है। अभी देखते हैं आगे क्या,
तो जो इनसे दस्तावेज बरामद हुए हैं वो कैसे बनवाती थी, उन सब चीज़ों की भी जानकारी बताइए।
वो अभी रिमांड के दौरान पता चलेगा।
तो कितने लोगों को अपना शिकार बना चुकी थी जांच में?
अभी तक 5 लोग हमारे सामने आ चुके हैं जिनको इसने शिकार बना चुकी है।
और एक ये पता लगा हाल ही में शादी भी की है।
यस, 20 अप्रैल को इसने नई शादी की है, सहारनपुर यमुनानगर।
कहाँ?
तो ये लव जिहाद करती क्योंकि ये लड़की जो है दूसरी कम्युनिटी की
ये लड़की मुसलमान कम्युनिटी से है, बट ये करती हिंदू लड़कों से शादी है,
वो खुद को क्या मुसलमान बताती थी हिंदू?
खुद को हिंदू बताती थी।
तो अभी किन किन धाराओं के तहत मामला,
419, 20, 467, 468, 471, 120 बी
तो कोर्ट में पेश किया गया, कितने दिन तक रिमांड?
कोर्ट में पेश करके 5 दिन के रिमांड पे इसको ले लिया गया।
तो अभी क्या इसमें कुछ और जांच की जानी?
यस, इसके डॉक्यूमेंट्स बरामद किए जाने हैं, जो जो इनके साथ संलिप्त हैं उनको अरेस्ट किया जाना है, जो जो इन्हें पैसे ऐंठा है उसको रिकवर किया जाना है।
बहरहाल आरोपी महिला को गिरफ्तार कर 5 दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया है और पुलिस रिमांड के दौरान आरोपी महिला से पूछताछ की जाएगी। साथ ही पुलिस रिमांड के दौरान महिला से फर्जी तैयार किए गए दस्तावेज भी बरामद किए जाएंगे। पंजाब केसरी टीवी के लिए पंचकुला से तारा ठाकुर की रिपोर्ट।